अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप ओमान में रहते हो और ओमान के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप कर पूरा देखिए। चैनल पे नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, ओमान से दोस्तों बहुत ही बड़ी खबर दोस्तों आ रही है। बहुत से भाइयों का ये सवाल था कि भाई बताइए कि इंडिया का जो टिकट का किराया वो अभी कितना है और कितना हम लोग को पेमेंट करना पड़ेगा, क्या हम लोग पीसीआर टेस्ट हम लोग ओमान में जाके करवा सकते हैं या नहीं करवा सकते हैं। इस बारे में दोस्तों बहुत सारा मुझे कमेंट आया था, तो सोचा इस वीडियो में आपको मैं बता देता हूँ। तो साथियों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि एक सितंबर से ओमान इंटरनेशनल एयरपोर्ट यानी मस्कट इंटरनेशनल एयरपोर्ट के अट्ठा भारत सहित अट्ठारह देशों के लिए दोस्तों स्टार्ट कर दिया गया, जिनमें से इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश सभी देश इसमें शामिल है। साथियों, एक बात बहुत बड़ी अपडेट बताने वाला हूं दोस्तों कि वहां पे ओमान में जो सोलह लाख लोग वहां पे एक्सपर्ट वहां पे काम करते हैं, जिनमें से दस लाख एक्सपर्ट जो है वो इंडिया से है, पाकिस्तान से है, नेपाल से है, बांग्लादेश से है। तो इसी चारों देश से दोस्तों ज़्यादातर वहाँ पे लोग काम करते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा लोग एक्सपर्ट वहीं के रहने वाले, बाकी जो भी देश बसता है और सभी देशों से मिलाकर वहाँ पे काम कर रहे हैं। तो इंडिया और ओमान के लिए दोस्तों चार फ्लाइटें चल रही है। इंडियन एयरवेज और इंडियन एयरवेज चल रहा है, इंडिगो चल रहा है और ओमान से ओमान एयरवेज और सलाम एयरवेज। तो ये चारों फ्लाइट लोग वहाँ पे लोग लोगों को ला रहे हैं, ले जा रहे हैं। तो दोस्तों इंडिया की जो अभी फ्लाइट टिकट के बारे में बात करें तो बताना चाहूँगा साथियों, इंडिया से यदि आप दिल्ली या फिर कोची कोची मुंबई, लखनऊ कहीं से भी यदि आप टिकट लेते हो तो आपको कम से कम तीस हज पैंतीस हज़ार से लेकर पैंतालीस हज़ार तक का आपको टिकट का किराया देना पड़ रहा है, जो कि बढ़कर चार गुना हो गया। दोस्तों पहले के मुकाबले बात करें तो टिकट का जो किराया होता था वो दस हज़ार से लेकर पंद्रह ओमानी रियाल सॉरी दस हज़ार दस हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार तक टिकट का किराया होता था, जो कि सत्तर जो कि सत्तर से अस्सी ओमान रियाल पहले लगता था। अब दोस्तों ये बढ़कर हो गया दो सौ से तीन सौ, साढ़े तीन सौ भी ओमानी रियाल आपको टिकट का किराया देना पड़ रहा है। तो मान के चलिए दोस्तों, आप किसी भी शहर से आप इंडिया से आ रहे हो, आपको टिकट का किराया जो है वो तीन से चार गुना आपको ज़्यादा पैसा आपको पेमेंट करना पड़ेगा, तभी आप टिकट का आप ट्रैवल कर पाओगे ओमान के लिए। अब दोस्तों ऐसा हो ही रहा है क्योंकि आपको पता है कि दोस्तों वहाँ पे पैसेंजरों की जाने की जो संख्या है वो काफ़ी ज़्यादा है, फ़्लाइटें कम है। फ़्लाइटें कम होने के साथ साथ कम लोगों भी ले कम लोगों को भी ले जाया जा रहा है। इसी की वजह से दोस्तों फ्लाइट की जो टिकट के जो किराया है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। अब दोस्तों यही चीज़ है सेम सब जगह, इंडिया हो या पाकिस्तान हो, बांग्लादेश हो, नेपाल हो, सब जगह यही प्रॉब्लम हो रहा है। टिकट जो है वो तीन से चार गुना बढ़ गया है, क्योंकि टिकट में क्योंकि फ़्लाइट में जगह टिकट में क्योंकि दोस्तों फ़्लाइट कम है, लोग जाने की वहाँ पर लोगों की ज़्यादा भीड़ है, इसलिए दोस्तों फ्लाइट का टिकट का लगातार वहाँ पे किराया बढ़ रहा है। तो यदि आप ट्रैवल करना चाहते हैं दोस्तों ट्रैवल आप कर सकते हो, पर आपको टिकट का किराया ज़्यादा देना पड़ेगा। अब दोस्तों एक भाई कुछ भाई का ये सवाल था कि भाई मैं क्या बता सकते हो, क्या पीसीआर टेस्ट हम लोग ओमान मस्कट एयरपोर्ट पे जाके करवा सकते हैं या नहीं करवा सकते। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा आप आपसे कि आप कोशिश कीजिए, कोशिश नहीं मैं बोलता हूँ आपको कि अपने देश से ही आप कोरोना की जांच जो है कोरोना की जांच जो है पीसीआर टेस्ट जो है वो करवा के जाइए, क्योंकि ओमान मस्कट एयरपोर्ट पे आपको काफ़ी दिक्कतें होगा और काफ़ी ज़्यादा महंगा पड़ जाएगा आपको पीसीआर टेस्ट करवाना, आपको बहुत ही ज़्यादा वहाँ पे प्रॉब्लम होने वाला है। इसलिए आप कोशिश कीजिए कि अपने मुल्क अपने घर पे ही पीसीआर टेस्ट करवा लीजिए। बहत्तर घंटे का अंदर का रिपोर्ट होना चाहिए, उसके बाद वहाँ पे ओमान में जाइए, आपको कोई भी दिक्कत आपको वहाँ पे नहीं होगा। तो दोस्तों ये एक छोटी सी अपडेट थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दे, दोस्तों के साथ शेयर कर दे, ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पे। अल्लाह हाफिज़।